भूश्कार दोस्तो एक बार आपका फिर से स्वागत है अमारे YouTube चैनल में और आझ हम आपको बताने जा रहे हैं कि मोटापा मोटापा आपको कैसे आता है और आप क्या यूज़ करें कि आपको मोटापा न आए कैसे आपके रहन सैन और डंग में आपको कैसे चेंड करना है कि आपको कभी भी मोटापा नहीं आए उसके लिए हम आपको वीडियो में बताने जा रहे हैं सबसे पहले जो अमारे नई दर्शक हैं वो अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताके आपको हमारे नई वीडियो हैं वो मिलते रहें तो दोस्तो मोटापा अगर आप टीन चीजे अपने नियम में फोलो करते हैं तो आपकी जिन्दगी में कभी भी आपको मोटापा नहीं आएगा आप चाहे कितना ही खाना खाएं और मोटापा के लिए मैं आपको बता दू दोस्तो डाइटिंग की जरूरत नहीं होती है मोटापा के लिए आपको सिरफ खान पान को थोड़ा सा चेंज करना है आपको कभी जिन्दगी में मोटापा नहीं आएगा उसके लिए दोस्तो सबसे पहले जब भी आप पानी पीएं तो आप पानी खाने के एक से डेट घंटे के बाद ही पीए और पानी को भूट-भूट करके पीए शिप-शिप करके पीएं डारेक्ट पानी ना पीएं कि एक बार एक गिलास उठाया और तुरंत गट-गट पूरा पी लिया ऐसा नहीं पीएं दूसरा दोस्तों आप जब भी खाना खाते हैं उसके बाद में 10 से और 20 मिनट तक आपको वजरासन करना है वजरासन एक ऐसा आसन है जो आप खाने के बाद भी कर सकते हैं इसकी पोजिशन में आपको दिखाता हूँ कि आपको किस पोजिशन में आपको बैठना है और यह आसन करोगे आप और आप पानी पी होगे तो आयरुवेद इस बात की 100% गैरेंटी देता है कि आपको कभी भी जिंदगी में मोटा पे जैसी समश्या नहीं आईगी तो मैं बताता हूँ आपको वजरासन में आपको कैसे 15-20 मिनट तक बैठना है खाने के बाद में यह मैं आपको अभी बताता हूँ देखी आतो दोस्तों वजरासन आपको इस पोजिशन में बैठना है इस पोजिशन में आपको 15-20 मिनट बैठना है और आप इस पोजिशन में बैठके अपना चोटा मोटा घर का काम भी कर सकते हैं आप पढ़ते हैं तो पढ़ सकते हैं लिखना हो तो लिख सकते हैं खाने के बाद में आप इस पोजिशन में 15-20 मिनट बैठिए आपको मोटापा नहीं आ रिगा और जिन दोस्तों को मोटापा आ चुका है या जो इससे घरसित हैं आप जिको प्रोग्लम हो चुके उनके लिए हम अमारा नेक्स वीडियो बनाने वाले हैं उसके लिए आप आप